अब इस जर्नी में काफ़ी स्ट्रगल्स फेस करते हैं, मैंने भी काफ़ी स्ट्रगल्स फेस करी। तो जब हमें वो फल मिलता है तो ऐसा लगता है कि मतलब at least it's worth it. मैंने जो अभी तक दो फेलियर देखे थे तो वो उन फेलियर में मैं बहुत ज़्यादा दुख में थी, मैं बहुत ज़्यादा कह सकते हैं एकदम डिवास्टेटेड थी, क्योंकि एक दो बार लगातार ना होने से लगता है कि एटलीस्ट हमें एक मेंस लिखने का चांस भी नहीं मिल रहा। UPSC शुरू करने से पहले कैट का एग्ज़ाम दिया था, तो उसमें मेरी काफ़ी अच्छी परसेंटाइल थी, उसमें मेरी 98.7 परसेंटाइल रही थी। तो उसको छोड़ के मैंने UPSC की तरफ में गई, तो उस टाइम मुझे काफ़ी लोगों ने कहा था कि ये सही स्टेप नहीं है, because UPSC को सबको पता है कि वो एक रिस्की डिसीजन रहता है। तो मेरी मम्मी मेरे साथ बैठ के पूरी पॉलिटी हिस्ट्री सुना करती थी। सो I would say कि वो लोग ही मेरे बेस्ट फ्रेंड्स थे इस जर्नी में। And regarding social media I would say कि मैंने शुरुआत में बिल्कुल बंद कर दिया था सोशल मीडिया। और सबकी अपनी जर्नी होती है, नोबडी is late. अगर मैं आज यहाँ पहुँची हूँ, हो सकता है मुझसे पहले भी कोई पहुँचा और मेरे बाद भी कोई पहुँचेगा। तो मेन चीज़ होती है कि हम उस जर्नी में चलें और वहाँ तक पहुँचे या ना पहुँचे वो भी सेकेंडरी है।
जो नए एस्पिरेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं, अभी वो आगे आने वाला प्रीलिम्स देंगे, अभी उनके पास एक साल है, तो उनके लिए आपके क्या टिप्स एंड ट्रिक्स है, क्या सजेशंस होंगे कि किस तरीके से उनकी तैयारी स्टार्ट होनी चाहिए और किस तरीके से कहाँ कहाँ उनको क्या क्या चीज़ें फॉलो करनी है और क्या क्या मिस्टेक्स नहीं करनी है। Hello everyone, welcome to motivation factory, strong community of real aspirants. दोस्तों आज हमारे साथ हैं surbhi goyal और इनकी 78 रैंक इन्होंने हासिल किया अभी UPSC 2021 का जो रिजल्ट आया हुआ था। तो आज मैडम की हम जर्नी जानेंगे इस वीडियो में, डिस्कस करेंगे किस तरीके से उन्होंने तैयारी करी, कोचिंग लिया है फिर नहीं लिया, क्या उनके रिसोर्सेज रहे, क्या स्ट्रेटजी रही, जो भी तमाम बातें तैयारी से जुड़ी होती है वो आज हम इस वीडियो में जानेंगे और इनकी जर्नी भी जानेंगे, क्या क्या इन्होंने स्ट्रगल फेस करे। अगर इनकी बात करें तो ये थर्ड अटैम्प्ट था इनका, पिछले दो अटैम्प्ट में इन्होंने प्रीलिम्स भी क्लियर नहीं कर पाया। तो प्रीलिम्स, खासकर प्रीलिम्स के लिए बात करेंगे क्योंकि दो अटैम्प्ट में बहुत कुछ सीखा होगा, क्या क्या गलतियाँ करी, क्या क्या गलतियाँ नहीं करनी है वो आपको जरूर बता सकती है। तो ये तमाम बातें आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना। मैं हर बार वीडियो में बोलता हूँ, आपके जो भी क्वेरीज होते हैं आप मुझे डायरेक्ट Instagram पर मैसेज कर सकते हो, इसका आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो सुरभि, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है motivation factory YouTube channel पर और आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं, आप जो गोल लेकर चलते फाइनली आपने अचीव किया।
Thank you, thanks a lot.
Okay, और सुरभि आप थोड़ा अपने बारे में बताइए, आपका शुरुआती बैकग्राउंड और पढ़ाई लिखाई और फैमिली बैकग्राउंड क्या रहा?
जी, तो मेरा इंजीनियरिंग बैकग्राउंड है। मैंने Maharaja Agrasen institute of technology से बीटेक करी थी IT में, और उसके अलावा मेरे फादर जो हैं लॉयर हैं, मेरी मदर हाउसवाइफ है, तो हमारा मैं कहूँगी बहुत ही सिंपल बैकग्राउंड है। एंड यही है मेरे बारे में। इसके बाद मैंने कैट दिया था और उसके बाद मैंने डिसीजन लिया था कि मैं UPSC करना चाहती हूँ।
ओके, और शुरुआती पढ़ाई लिखाई कहाँ हुई आपकी, स्कूलिंग कहाँ पर हुई?
जी, तो मेरी स्कूलिंग दिल्ली में ही हुई है, गुडले पब्लिक स्कूल है शालीमार बाग में, वहाँ से मेरी स्कूलिंग हुई है।
ओके, अगर UPSC की बात करें तो किस तरीके से आपकी तैयारी शुरू हुई, आपने कोचिंग लिया या फिर नहीं लिया, किस तरीके से शुरुआत थी, आपके रिसोर्सेज क्या रहे, उसके बारे में थोड़ा बताइए।
जी, तो शुरुआती दिनों में मैंने सबसे पहले तो द हिंदू पढ़ना शुरू किया था, और उसके अलावा एक बिग पिक्चर करके आता है, अब सांसद टीवी पे आता है, उस टाइम पे आर एस टीवी पे आता था, वो मैं देखती थी। उसके बाद मैंने शुरुआत में मुझे लगता था कि कोचिंग लेनी चाहिए, तो मैंने ज्वाइन करी थी एक राजेंद्र नगर में। मैं थोड़े दिन वहाँ पे रही भी थी शुरुआत में, लेकिन मुझे रियलाइज़ हुआ कि सेल्फ स्टडी जो है मेरे लिए ज़्यादा सूटेबल रहेगी, क्योंकि कोचिंग में जो है वो एक एक सब्जेक्ट एक एक दिन करके पढ़ाते हैं।
पर पर्सनली मुझे ऐसा लगता है कि मैं एक सब्जेक्ट को एक बार में पढ़ना प्रेफर करती हूँ, तो इसीलिए मैंने फिर मैं वापस से घर आ गई थी शुरुआत के ही टाइम में, और मैंने फिर उसके बाद से सेल्फ स्टडी करी है।
ओके, और जैसा कि अब मुझे मालूम है कि आपके शुरुआती दो अटैम्प्ट में प्रीलिम्स क्लियर नहीं हुआ था, तो उसके बारे में थोड़ा बताइए कि प्रीलिम्स की आपकी शुरुआती क्या स्ट्रेटजी थी, फिर आपने क्या क्या चेंजेस करे और दो अटैम्प्ट से क्या आपने सीखा कि क्या गलतियां नहीं करनी चाहिए।
जी, तो प्रीलिम्स के लिए ये था कि मेरा पहले अटैम्प्ट में सबसे बड़ा इशू ये था कि मैं बहुत ही ज़्यादा अंडर कॉन्फिडेंट थी। तो जो जो चीज़ होती है कि जो हमें आती होती है वो भी हम सही ना मार्क कर पाए, मेरे साथ ये बहुत ज़्यादा हुआ। तो मैं यही एडवाइस दूंगी सभी स्टूडेंट्स को कि उनको अपने ऊपर विश्वास रख के जाना चाहिए, क्योंकि ऐसा नहीं है कि मैंने पढ़ाई नहीं करी थी। दूसरी गलती मेरी ये थी, उस टाइम पे मैंने मॉक्स बहुत कम दिए थे, मैंने 8 से 10 मॉक्स ही दिए थे टोटल मिलाकर। तो वो मॉक्स जो हैं थोड़े ज़्यादा देने चाहिए, एटलीस्ट 30 से 40 मॉक्स देने से आइडिया लग जाता है कि हमारे लिए बेस्ट क्या रहेगा। सेकेंड अटैम्प्ट में मेरा प्रीलिम्स जो एक नंबर से रह गया था, तो उस अटैम्प्ट में मेरे साथ ये हुआ कि मैंने थोड़े से ज़्यादा क्वेश्चंस कर दिए थे और इसलिए मेरा एक क्वेश्चन जो ज़्यादा गलत हो गया उसके कारण मेरे एक नंबर से रह गया। तो इसके लिए मैं कहूँगी मैंने फिर थर्ड अटैम्प्ट में 80 क्वेश्चंस अटैम्प्ट करे थे। तो वो हर इंसान का पर्सनल होता है, तो सभी स्टूडेंट्स को ये देखना चाहिए मॉक्स दे देकर कि कौन से कितने क्वेश्चंस अटैम्प्ट करें। ये नहीं कि मैंने कह दिया तो वो 80 करें या किसी ने कह दिया तो वो 100 के 100 करें। हर स्टूडेंट की पर्सनल जर्नी होती है, तो वो मॉक्स दे देकर एनालाइज करें कि उनके लिए क्या बेस्ट रहेगा। और एक चीज़ मैंने और चेंज करी थी अपने दो अटैम्प्ट से इस अटैम्प्ट में कि मैं पहले दो अटैम्प्ट में बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में रहा करती थी, तो दिमाग जो होता है स्ट्रेस में ज़्यादा अच्छा काम नहीं करता है मेरे ओपिनियन में, because UPSC is not only about कि हम पढ़ें, बल्कि इट्स ऑल्सो अबाउट कि हम कितने काम एंड कंपोज्ड हैं। सो इसीलिए मैंने अपने थर्ड अटैम्प्ट में थोड़ा सा रिलैक्सेशन का टाइम रखा, थोड़ा सा माइंड फ्री करा मैंने अपना रोज़, चाहे प्रीलिम्स पास आ रहा हो, and that made all the difference.
Okay, और सुरभि, आपके दो अटैम्प्ट जब क्लियर नहीं हुए तो कहीं ना कहीं आपको नहीं लगा कि आ, मेरी शायद कोचिंग की वजह से नहीं हो पा रहा है? बहुत सारे एस्पिरेंट्स हैं जो करोल बाग में रह के और मुखर्जी नगर रह के तैयारी कर रहे हैं, बड़े बड़े इंस्टीट्यूट में जाकर तैयारी कर रहे हैं, उनके पास अच्छा गाइडेंस है, अच्छे टीचर्स हैं, तो आपको कहीं ना कहीं दिमाग में नहीं आया कि शायद मेरा कोचिंग की वजह से नहीं हो पाया? फिर आपने कोचिंग का क्यों मन नहीं बनाया?
कोचिंग का मैंने मन इसलिए नहीं बनाया क्योंकि शुरुआत में मैं एक तो देख चुकी थी कोचिंग में क्या होता है, और दूसरी बात कभी-कभी मुझे लगता था कि शायद मेरे पास कोई पर्सनल मेंटोर होता तो मैं कर लेती जल्दी, क्योंकि कुछ लोगों के पास पर्सनल गाइडेंस होती है, मैं किसी पर्सनली किसी को नहीं जानती हूँ, तो मेरे लिए ये चीज़ मुझे लगती थी। लेकिन कोचिंग के लिए मुझे एज सच कभी नहीं लगा, बिकॉज मुझे अपनी पढ़ाई पे पूरा विश्वास था। मैं ऐसा नहीं है मैं कम पढ़ती थी, तो इसीलिए मैं अपनी पढ़ाई में ही मैंने फोकस रखा। कोचिंग की मैं टेस्ट सीरीज़ वगैरह से मैंने ज़रूर हेल्प ली है जहाँ मुझे नीड लगती थी, बट बाकी मैंने इस तरीके का डाउट मेरे मन में नहीं आया।
जब ईयर बाई ईयर आपका दो साल तक प्रीलिम्स क्लियर नहीं हुआ तो आप अपने आप को स्ट्रेस फ्री, जैसे अभी आपने स्ट्रेस की बात करी कि आप बहुत स्ट्रेस में रहते थे, तो उसको आपने कैसे डील किया आगे चल के और अपने आप को मोटिवेट कैसे रखा? इस जर्नी में मोटिवेशन का बहुत बड़ा रोल होता है। अगर आप पाँच दिन दस दिन पढ़ लेते हो, फिर से अगर आप गैप कर दोगे तो वो सारा जीरो हो जाता है, तो उसको आपने कैसे बनाया, आपने रूटीन क्या बनाया?
तो स्ट्रेस की बात करें तो ये बिल्कुल सही है, मैं शुरुआत में बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में थी एंड मुझे धीरे धीरे रियलाइज़ हुआ कि जितनी ज़्यादा मैं स्ट्रेस में हूँ तो मैं अपनी मेहनत को ही बेकार कर रही हूँ। तो इसीलिए मैंने सोचा कि मैं अपने आप को थोड़ा काम रखने के लिए, सपोज़ मैं एक दिन में आठ से दस घंटे का टारगेट रखती थी, तो अगर मैंने आठ घंटे में से चार घंटे पढ़ लिया है तो फिर आधे दिन के बाद मैं थोड़ा सा अपने लिए इंजॉयमेंट रख लेती थी, चाहे वो किताब पढ़ना हो या थोड़ा सा टीवी देख लिया, लेकिन हर चीज़ को मैं एक लिमिट में ही करती थी। और अगर हम बात करें मोटिवेशन की, तो मोटिवेशन के लिए मेरे मन में पहली चीज़ तो ये थी कि मैंने जो अभी तक दो फेलियर देखे थे, तो वो उन फेलियर में मैं बहुत ज़्यादा दुख में थी, मैं बहुत ज़्यादा कह सकते हैं एकदम डिवास्टेटेड थी, क्योंकि एक दो बार लगातार ना होने से लगता है कि एटलीस्ट हमें एक मेंस लिखने का चांस भी नहीं मिल रहा। तो उस टाइम मैंने यही सोचा कि मैं दोबारा से ये जो है हार्ट ब्रेक नहीं फेस करना चाहती हूँ, और ये मेरे लिए सबसे बड़ी मोटिवेशन थी कि I don't want to face failure again. And दूसरी मेरे लिए मोटिवेशन थी कि जो मैं आगे करना चाहती हूँ अपनी लाइफ में, मैं उसको इमेजिन करती थी कि मैं यहाँ पहुँचना चाहती हूँ और इसके लिए अभी बहुत सारे लोग मेहनत कर रहे हैं, तो मुझे भी अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखने के लिए मेहनत करनी पड़ेगी। बिकॉज़ जैसे मैंने आपको बताया कि मुझे कॉन्फिडेंस का इशू था, तो कॉन्फिडेंस रखने के लिए मैंने सोचा कि मैं मेहनत करूँगी तो मैं अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रख सकती हूँ। एंड तीसरी चीज़ मैं ये करती थी कि मैं अपने पेरेंट्स को देखती थी, मेरे पेरेंट्स बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग हैं और उन्होंने पूरी मेरी जर्नी में मुझे लगातार सपोर्ट करा है, चाहे वो रात में लेट उठना हो या सुबह जल्दी उठने तक हो। तो मैं सोचती थी कि मैं भी अपना शेयर जो है कंट्रीब्यूट करूँ किसी वे में।
ओके, और सुरभि, आप अपना रूटीन थोड़ा डिटेल में बताइए। सुबह जब आप खड़े होते हो तो उसके बाद कैसे आपका पूरा दिन जाता था, क्या क्या एक्टिविटीज़ आप करते थे अपने आप को हेल्दी रखने के लिए या स्ट्रेस फ्री रखने के लिए, क्या क्या आपकी हॉबीज़ थी, तो थोड़ा उसको डिटेल में थोड़ा बताओ।
जी, तो पहले तो जो मेरे पहले अटेम्प्ट थे उनमें मेरा रूटीन थोड़ा मैं कहूँगी अच्छा नहीं था। जैसे मैं रात में कभी लेट उठती थी और कभी मैं सुबह जल्दी उठ जाती थी। तो आई वुड से कि स्टूडेंट्स को एक रूटीन फॉलो करना चाहिए, चाहे वो रात में उठें या सुबह जल्दी उठें। मैंने थर्ड अटैम्प्ट में ये कोशिश करी कि मैं सुबह ही जल्दी उठूँ, बिकॉज़ हमारे एग्ज़ाम्स जो हैं मॉर्निंग टाइम पे होते हैं। तो मैं कोशिश करती थी कि मैं सिक्स सिक्स थर्टी तक उठ जाती थी। उसके बाद मैं एक घंटा पढ़ती थी, सेवन थर्टी से एट थर्टी या सेवन से एट, और फिर मेरा one to one and half hour का रहता था कि मैं फ्रेश हो जाऊँ। थोड़ी मैं फिजिकल एक्सरसाइजेज भी करती थी, बिकॉज़ बहुत इंपॉर्टेंट रहता है कि हम अपनी हेल्थ मेंटेन करके रखें। और उसके अलावा फिर उसके बाद मैं वापस से बैठ जाती थी ब्रेकफास्ट करके, तो नौ दस बजे के आसपास से दस से लेकर दो बजे तक मैं तीन चार घंटे लगातार पढ़ती थी। और टाइमर मैं लगा के रखती थी, तो मैं बहुत स्ट्रिक्ट थी उसके साथ। तो सपोज़ मैंने ब्रेक लिया बीच में या बात करी मैंने किसी से, तो मैं वो टाइमर ऑफ कर देती थी। एंड उसके बाद फिर मैं बीच में अपना लंच करती थी दो से तीन, तो उसमें मैंने कभी थोड़ा सा नेटफ्लिक्स देख लिया, लेकिन मैं लिमिट में ही देखती थी। मैं अपने मम्मी के साथ देखती थी तो मम्मी मुझे रोक देती थी कि इससे ज़्यादा नहीं। बाकी मुझे थोड़ा सा रिलैक्सेशन फील होता था, मैं इससे पर्पज़ से देखती थी, लेकिन बिंज वॉच ये सब नहीं बिल्कुल भी। तो उसके बाद जैसे फिर वापस से मैंने पढ़ा तीन बजे से लेकर पाँच छः बजे तक। फिर मुझे नॉवेल्स पढ़ना पसंद है तो मैं उस टाइम पे वो पढ़ती थी, या मुझे सपोज़ वॉक करना हो तो ये सब की हॉबीज़ होती हैं। और उसके बाद फिर रात में वापस से मैं कोशिश करती थी कि मैं सात से नौ के दो घंटे कर लूँ, तो इस तरीके से आठ नौ घंटे बन जाते थे।
ओके, और सुरभि, दो साल का समय बहुत लंबा हो जाता है, आपको लगातार फेलियर मिल रहा था, तो इसमें रिलेटिव्स का और सोसाइटी का बहुत प्रेशर होता है। अगर सबको पता होता है कि सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हो तो उनका प्रेशर बहुत होता है, प्रीलिम्स हुआ कि नहीं हुआ, कैसे तैयारी कर रहे हो, और कहीं ना कहीं नेगेटिव थॉट्स आते हैं कि UPSC बहुत टफ एग्जाम है, छोड़ दो, ऐसे नहीं होगा, प्लान भी आपका कुछ होना चाहिए, करियर में और कुछ भी चीज़ें हैं, तो ऐसी एडवाइस भी आते हैं। तो वो सारी चीज़ रिलेटिव्स का और सोसाइटी का प्रेशर आपने कैसे हैंडल किया?
तो एक्चुअली मैंने सबसे UPSC शुरू करने से पहले कैट का एग्ज़ाम दिया था, तो उसमें मेरी काफ़ी अच्छी परसेंटाइल थी, उसमें मेरी 98.7 परसेंटाइल रही थी। तो मैंने उसको छोड़ के, उसमें मेरा आई I am Calcutta से कॉल लेटर भी था, तो उसको छोड़ के मैंने UPSC की तरफ में गई। तो उस टाइम मुझे काफ़ी लोगों ने कहा था कि ये सही स्टेप नहीं है, because UPSC को सबको पता है कि वो एक रिस्की डिसीजन रहता है। और मेरे पर नेचुरली काफ़ी प्रेशर था, लेकिन इनिशियली मैं भी बहुत अंडर कॉन्फिडेंट थी, तो मेरे में भी नहीं था कि मैं सबसे शेयर कर पाऊँ कि मैं UPSC कर रही हूँ। तो मैं थोड़ा अफेक्टेड थी, दैट इज़ राइट, कि मुझे लगता था कि what others will think about me and all that. लेकिन धीरे धीरे जब मैं अपनी लगातार पढ़ती रही तो थर्ड अटैम्प्ट में मेरे अंदर ये चेंज आया, और जो मेरे क्लोज रिलेटिव्स हैं उनसे मैंने शेयर किया कि मैं UPSC की तैयारी कर रही हूँ। So they were very supportive of me and they encourage me a lot. उन्होंने मुझे प्रेस किया बहुत ज़्यादा कि you can do it. I would say कि जो हमारे लिए रिलेटिव्स हमारे लिए एक्चुअली सपोर्टिव हैं या हमारे बारे में अच्छा सोचते हैं, उनका सपोर्ट लेना चाहिए, क्योंकि जो हमें जितनी इंकरेजमेंट दे इस फेज़ में उतना ही अच्छा है। और बाकी मैं कहूँगी स्टूडेंट्स को कि ये जो चीज़ें हैं कि कौन हमारे बारे में क्या सोच रहा है या हम लेट होते जा रहे हैं, हम पीछे छूट रहे हैं, इन चीज़ों पे नहीं सोचना चाहिए, बिकॉज सबकी अपनी जर्नी होती है, नोबडी इज़ लेट. अगर मैं आज यहाँ पहुँची हूँ, हो सकता है मुझसे पहले भी कोई पहुँचा और मेरे बाद भी कोई पहुँचेगा। तो मेन चीज़ होती है कि हम उस जर्नी में चलें और वहाँ तक पहुँचे या ना पहुँचे वो भी सेकेंडरी है। तो ये चलना इस जर्नी में ये अपने आप में एक बहुत बड़ी अच्छी चीज़ है मेरे ओपिनियन में, और वही मन में रखनी चाहिए।
ओके, और फ्रेंड्स और सोशल मीडिया का बहुत बड़ा रोल होता है, इसमें डिस्ट्रैक्शन बहुत ज़्यादा आते हैं जर्नी में, और डिस्ट्रैक्शन आना, फोकस हटना, अगर फोकस हट गया तो तैयारी उस तरीके से नहीं हो पाती। तो फ्रेंड्स और सोशल मीडिया का आपके इस जर्नी में क्या रोल रहा?
फ्रेंड्स uh, मैं कहूँगी मेरी इस जर्नी में ज़्यादा नहीं थे, बिकॉज़ uh, जैसे मैंने बताया कि कैट के बाद ज़्यादा लोगों ने मुझे सपोर्ट नहीं किया इस डिसीजन में। लेकिन मेरे पेरेंट्स जो थे वो मैं कहूँगी मेरे पेरेंट्स, मेरा मेरा ब्रदर और मेरे कुछ रिलेटिव्स, वो मेरे लिए सबसे बड़े फ्रेंड्स थे और वो मेरी हर स्ट्रगल को सुनते थे। और uh, मेरी मम्मी मेरे साथ बैठ के पढ़ा भी करती थी। लास्ट के दिनों में जब पेपर आने वाला होता था प्रीलिम्स का, तो मैं बहुत नर्वस होती थी कि पूरा हो जाएगा ना syllabus, because everything is vast. तो मेरी मम्मी मेरे साथ बैठ के पूरी पॉलिटी हिस्ट्री सुना करती थी। सो आई वुड से कि वो लोग ही मेरे बेस्ट फ्रेंड्स थे इस जर्नी में। And regarding social media I would say कि मैंने शुरुआत में बिल्कुल बंद कर दिया था सोशल मीडिया, और लास्ट के अटैम्प्ट में मैं uh, थोड़ा सा ज़्यादा एक्टिव नहीं थी मैं सोशल मीडिया में, बहुत ही मेरी लो प्रोफाइल थी। एंड मैं कुछ एक दो टॉपर्स को फॉलो किया करती थी Instagram पे, उनसे मैं थोड़ी मोटिवेशन लेती थी कि हाँ आज ये यहाँ पहुँचे तो मैं भी इस तरीके से पहुँच सकती हूँ। तो ये ही मेरा सोशल मीडिया का यूसेज था। बाकी टेलीग्राम पे मैं कुछ एंथ्रोपोलॉजी का एक ग्रुप था, मैं उसको मैंने ज्वाइन किया हुआ था आंसर राइटिंग पर्पज़ के लिए। मैं कुछ बच्चे आंसर्स देखते थे, मैं उनके आंसर्स देखा करती थी। बट बाकी उसके अलावा सोशल मीडिया मेरा बहुत ही लिमिटेड था, I would say. I deactivated almost all the apps.
आपने आ, अपना ऑप्शनल एंथ्रोपोलॉजी बताया, तो ऑप्शनल के बारे में थोड़ा बताइए, उसकी किस तरीके से तैयारी करी, एंथ्रोपोलॉजी के लिए क्या क्या रिसोर्सेज आपके रहे?
जी, एंथ्रोपोलॉजी के लिए मैंने सोशो कल्चरल एंथ्रोपोलॉजी के लिए एक वैद सर की किताब आती है इन सर्च ऑफ आवरसेल्व्स, वो रेफ़र करी थी। आर्कियोलॉजिकल एंथ्रोपोलॉजी के लिए एक डी के भट्टाचार्य सर की किताब आती है, वो रेफ़र करी थी मैंने। और फिजिकल एंथ्रोपोलॉजी के लिए पी नाथ की किताब आती है, वो रेफ़र करी थी। उसके अलावा नदीम हसनैन की किताब आती है पेपर टू के लिए and A R C report, and उसके अलावा मुनिरत्नम सर के नोट्स एंड इग्नू, इन सब के मैं कहूँगी मेरे एटी परसेंट सोर्सेज कवर हो जाएंगे। बाकी छोटे मोटे कुछ टॉपिक्स नहीं मिलते थे तो वो मैं नेट से देख लेती थी। एंथ्रोपोलॉजी में मेन चीज़ होती है कि हम थिंकर्स का नाम लिखें, डायग्राम्स बनाएं, फ्लो चार्ट्स बनाएं और थोड़ा सा उसे करंट अफेयर्स से लिंक कर दें। तो जब भी कोई नई चीज़ आती थी न्यूज़पेपर में, फॉर एग्जांपल एक नया फॉसिल मिला है, चाइना में अभी नया फॉसिल मिला था तो वो डाल दिया आंसर में। कोई नई रिसर्च आई है कि हमारी फैमिलीज धीरे धीरे न्यूक्लियर होती जा रही हैं तो वो डाल दिया मैंने कंक्लूजन में। तो इस तरीके से मेरी अप्रोच रही एंथ्रोपोलॉजी में।
ओके, और प्रीलिम्स की अगर बात करें तो पहले अगर सही तैयारी शुरू करते हैं तो पहले कुछ टॉपर्स बोलते हैं कि प्रीलिम्स को पहले निपटा लो, प्रीलिम्स अगर एक बार हो जाता है उसके बाद टाइम मिलता है उसमें आप मेंस की तैयारी करो। आपकी किस तरीके से तैयारी रही? आप शुरुआत से मेंस और ऑप्शनल अपना साथ लेकर चल रहे थे या फिर पहले प्रीलिम्स की तैयारी करी आपने?
जी, तो फर्स्ट अटैम्प्ट से अगर मैं अपनी बात करूँ तो मैंने ऑप्शनल तो उसी टाइम चालू कर दिया था, लेकिन उस टाइम मुझे ज़्यादा गाइडेंस नहीं थी तो मैंने प्रीलिम्स के ही सब्जेक्ट्स पर फोकस करा। बट I would say कि ये बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए मेरे ओपिनियन में। मेरे को ऐसा लगता है कि हमें मेंस की तैयारी सबसे ज़्यादा और सबसे पहले करनी चाहिए, उसमें सबसे पहले ऑप्शनल कवर करना चाहिए एंड उसके बाद जी एस वन टू थ्री कर सकते हैं, फोर पहले कर सकते हैं क्योंकि फोर की प्रैक्टिस जितनी होगी उतना अच्छा एग्जाम होगा। उसके साथ साथ एस्से कर सकते हैं वीकली या बाई वीकली बेसिस पे। और प्रीलिम्स की तैयारी मेरे ओपिनियन में तीन से चार महीने जितने स्टूडेंट को लगते हैं कंफर्टेबल, तो वो वो रख सकते हैं प्रीलिम्स से पहले और उस टाइम पे प्रीलिम्स की तैयारी कर सकते हैं। Because prelims जो है वो तो एक मतलब स्टेपिंग स्टोन है मेरे ओपिनियन में, और मेन जो चीज़ है वो है मेंस कि हम मेंस तक पहुँचें और वो अटेम्प्ट करें। तो जो बीच का टाइम होता है मेरे ओपिनियन में वो सफिशिएंट नहीं है।
आप प्रीलिम्स और मेंस के आप बुक लिस्ट थोड़ा बताइए, क्या क्या बुक लिस्ट आपके रहे?
जी, तो पॉलिटी के लिए एम लक्ष्मीकांत का मैंने इस्तेमाल करा था जो सब करते हैं, हिस्ट्री के लिए स्पेक्ट्रम, और ज्योग्राफी के लिए मैंने एन सी आर टीज़ ली थी क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ की। उसके अलावा मृणाल सर की वेबसाइट पे रजतानिल मैम के लेक्चर्स हैं वो मैंने सुने थे। एंड इकोनॉमिक्स के लिए मृणाल सर का लेक्चर है वो मैंने करा था अनअकैडमी से। एंड उसके अलावा एनवायरनमेंट के लिए शंकर ias करके किताब आती है वो मैंने रेफ़र करी थी। आर्ट एंड कल्चर के लिए फाइन आर्ट्स एन सी ली थी मैंने कक्षा बारहवीं की और सी सी आर टी को रेफ़र किया था। एंशिएंट और मेडिवल के लिए अगेन ओल्ड एन सी को मैंने रेफ़र करा था। आर एस शर्मा की एंशिएंट है और सतीश चंद्रा की मेडिवल है। एंड उसके अलावा मेंस की अगर हम बात करें तो डिज़ास्टर मैनेजमेंट के लिए एन डी एम ए की वेबसाइट है, उन पर उन्होंने सजेशंस दे रखे हैं तो वो मैंने रेफ़र करे थे। फॉर जी एस टू मैंने सेकेंड ए आर सी को रेफ़र किया था। एंड जी एस टू में शुभ्रा रंजन मैम की कुछ किताबें आती हैं मार्केट में, जी एस टू बुकलेट्स, वो मैंने पढ़ी थी। I R वगैरह के लिए जो सब्जेक्ट्स होते हैं जिनका कोई प्रॉपर सोर्स नहीं है, I R हो गया, सोसाइटी हो गया, सिक्योरिटी हो गया, इनके लिए मैंने विजन का वैल्यू एडिशन मटीरियल देखा था, तो ये नेट पे मिल जाता है, इसी से मैंने किया था।
जी, एथिक्स के लिए मैंने लेक्सिकन पढ़ी थी पहले और फिर मैंने मेन फोकस किया था कि उसमें मैं एग्जाम्पल्स डालूँ। और केस स्टडीज़ के लिए एक बहुत अच्छी किताब है आर राजा गोपालन सर की, वो मैंने रेफ़र करी थी।
और जो नए एस्पिरेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं अभी वो आगे आने वाला प्रीलिम्स देंगे, अभी उनके पास एक साल है, तो उनके लिए आपकी क्या टिप्स एंड ट्रिक्स है, क्या सजेशंस होंगे कि किस तरीके से उनकी तैयारी स्टार्ट होनी चाहिए और किस तरीके से कहाँ कहाँ उनको क्या क्या चीज़ें फॉलो करनी है और क्या क्या मिस्टेक्स नहीं करनी है?
जी, तो 2023 के एस्पिरेंट्स के लिए आई थिंक सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि वो लोग इस टाइम पे मेंस की तैयारी करें मेरे ओपिनियन में, बिकॉज अगर उनकी मेंस की तैयारी हो जाएगी तो फिर वो इस साइकिल से एक बार में उससे निकल सकते हैं। तो मैं कहूँगी कि सबसे पहले अपना ऑप्शनल कवर कीजिए और ऑप्शनल कवर जब आपका तीन चार महीने में हो जाए तो उसके बाद आप तीन चार महीने जीएस को दे दीजिए और जो लास्ट में आपके तीन महीने बचते हैं उनमें आप प्रीलिम्स की तैयारी कर सकते हैं। दूसरी चीज़ मैं कहूँगी कंसिस्टेंसी से रोज़ पढ़िए आप लोग, कंसिस्टेंसी के साथ साथ थोड़े थोड़े ब्रेक्स रखिए ताकि आपके मेंटल स्ट्रेस ना बने। एंड लास्ट चीज़ मैं कहूँगी कि अपने ऊपर पूरा कॉन्फिडेंस रख कर जाइए, अगर आपने पढ़ा है पूरे साल तो आपका डेफिनेटली क्लियर हो जाएगा। एंड मैं लास्ट में उनको ऑल द बेस्ट विश करना चाहूँगी।
ओके, और सुरभि फाइनल क्वेश्चन मैं पूछूंगा और ये सुनने में मुझे काफ़ी अच्छा लगता है अगर कोई अचीवर्स अपने उस दिन के बारे में बताता है जिस दिन उसका रिजल्ट आया और फिर कुछ बड़ा हो उसके लाइफ में हुआ हो, तो उस दिन के बारे में बताइए जिस दिन आपका रिजल्ट आया और सबसे पहले आपको किसने बताया, फिर आपने फैमिली को कैसे बताया और उस दिन को कैसे सेलिब्रेट किया आपने?
जी, तो रिज़ल्ट वाले दिन काफ़ी नर्वसनेस और एंग्जाइटी थी मुझे, क्योंकि प्रीलिम्स भी एक हफ्ते बाद ही था, तो मुझे लग रहा था कि हो जाएगा तो अच्छा है, बिकॉज़ प्रीलिम्स से मुझे सबसे ज़्यादा डर लगता है। तो ये मेरा जब रिज़ल्ट आने वाला था एक बजे के आसपास, मैं लैपटॉप खोल कर ही बैठी थी और जैसे ही पीडीएफ आई तो मेरी इनिशियली डाउनलोड नहीं हो रही थी और मेरी एक फ्रेंड ने मुझे पहले ही कॉन्ग्रेचुलेशंस भेज दिया था, वो भी तैयारी कर रही है upsc की, तो उसने मुझे कॉन्ग्रेचुलेशन भेजा तो मैं बहुत नर्वस थी कि क्यों मुझे उसने कॉन्ग्रेचुलेशन भेजा, मेरी क्या रैंक आई है। उसके बाद मेरी पीडीएफ डाउनलोड हुई, मैंने देखा तो मैंने फिर मम्मा पापा को बताया, वो वेट ही कर रहे थे एंड वो बहुत खुश हो रहे थे और सेलिब्रेट कर रहे थे। फिर फ़ोन आने लगे हमारे कुछ रिलेटिव्स के जिनको मैंने बताया हुआ था, लेकिन उस टाइम पे मुझे तो सिंक इन नहीं हुआ, मैं तो बैठी हुई थी और देख रही थी कि क्या हो रहा है। एक्चुअली सिंक इन मुझे काफ़ी टाइम बाद हुआ, अभी भी मैं कहूँगी मुझे हल्का हल्का सिंक इन बचा है होना, बट मतलब काफ़ी मुझे अच्छा लगा उस दिन, क्योंकि जितना हम सोचते हैं कि अच्छा लगेगा उससे काफ़ी ज़्यादा होता है, बिकॉज़ हम सब इस जर्नी में काफ़ी स्ट्रगल्स फेस करते हैं, मैंने भी काफ़ी स्ट्रगल्स फेस करी, तो जब हमें वो फल मिलता है तो ऐसा लगता है कि मतलब एटलीस्ट इट्स वर्थ इट कि हमने जो मेहनत करी हम उसको पहुंच पाए, तो जो हमारी जर्नी है हम उस तरीके से हम जो हम बनना चाहते हैं वो हम उस तरीके से बन के सर्व कर पाएंगे अपने नेशन को। यही चीज़ मुझे लगी उस टाइम पे। और बाकी सिंक इन तो मुझे अभी भी नहीं हुआ है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मुझे लगी कि चलो प्रीलिम्स नहीं देना है दोबारा, बिकॉज प्रीलिम्स से मुझे लगता है कि हाँ रिलीफ मिल गया।
Okay, thank you so much Surbhi, आप वंस अगेन आपको कॉन्ग्रेचुलेसन, आप फाइनली जो आप गोल लेके चले थे वो आपका अचीव हो गया। आई होप दोस्तों यहाँ तक अगर आपने वीडियो देखा है तो वीडियो आपको पसंद आया होगा और वीडियो से बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। जिस तरीके से सुरभि ने अपनी प्रीलिम्स की स्ट्रेटजी बताई, बुक लिस्ट बताया और किस तरीके से बताया कि स्ट्रेस स्ट्रेस मैनेजमेंट, वो शुरुआती दौर में स्ट्रेस में रहते थे उसको कैसे उन्होंने डील किया और शुरुआती दो अटैम्प्ट उनके नहीं हुए फिर भी आप वो मोटिवेटेड रहे और फाइनली उन्होंने अपना जो गोल लेकर चले थे फाइनली उन्होंने अचीव किया। तो यहाँ तक वीडियो देखने के लिए thank you so much, bye bye and take care.